नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Mahavir Vyas मेरे इस यूट्यूब channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम homeopathic mother tincture Terminalia Arjuna के बारे में बात करेंगे। ये बहुत ही अच्छा हार्ट टॉनिक है। तो आइए जानते हैं ये कौन-कौन से लक्षणों में उपयोगी है। Terminalia Arjuna प्लांट किंगडम की रेमेडी और ये कॉमरेटेसी फैमिली से बिलोंग करती है। इसका जो मदर टिंचर है वो अर्जुन जो वृक्ष होता है उसकी छाल से प्रिपेयर किया जाता है। आयुर्वेद में सदियों से इसका उपयोग हार्ट की तंदुरुस्ती के लिए किया जाता है, यानी कि बहुत ही अच्छा हार्ट टॉनिक है और ऑर्गेनिक और फंक्शनल दोनों तरह के हार्ट डिसीज़ में ये यूज़फुल है। जो ऑर्गेनिक हार्ट डिसीज़ होती है उसमें हार्ट का जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे मसल्स है, वाल्व्स है या कंडक्शन सिस्टम है, और जो अदर कार्डियोवैस्कुलर स्ट्रक्चर है उसके रिलेटेड जो बीमारियां होती है वो ऑर्गेनिक हार्ट डिसीज़ कहलाती है। और जो फंक्शनल हार्ट डिसीज़ है जैसे चेस्ट पेन है, कार्डियक सिम्टम है जैसे कि पाल्पिटेशन या एंजाइना पेक्टोरिस यानी कि छाती का दर्द, ये सभी फंक्शनल हार्ट डिसीज़ होती है। इसके सिम्टम्स के बारे में बात करें तो इसका जो माइंड का सिम्टम्स है उसमें बहुत ही ज़्यादा नर्वसनेस रहती है। जो पेशेंट होता है इसको इंटरव्यू से पहले या एग्ज़ाम से पहले बहुत ही ज़्यादा नर्वसनेस फील होती है। सिर में ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन मिलने की वजह से चक्कर आने लगते हैं, हेडेक भी होता है और कान में घंटी बजने लगती है। जो मुँह का स्वाद इसमें होता है वो कड़वा होता है और स्कैंटी यूरिन होता है। इसके अलावा जो फ्रैक्चर है इसके सिम्टम्स में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। फ्रैक्चर की वजह से यानी कि हड्डियाँ जो है वो टूटने की वजह से जो पेन है वो पूरे शरीर में फैल जाता है। इसके अलावा जो हर प्रकार के एकीमोसिस होते हैं यानी कि जो हमारी ब्लड वेसल्स है वो रप्चर हो जाती है, जिसके कारण जो ब्लड के टिश्यूज़ होते हैं उसमें ब्लड आ जाता है और ब्लू या ब्लैक कलर के चकत्ते पड़ जाते हैं यानी कि स्पॉट पड़ जाते हैं। ऐसे जो सिम्टम्स होते हैं इसमें भी अर्जुना का मदर टिंचर बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। Terminalia Arjuna के हृदय के सिम्टम यानी कि हार्ट के सिम्टम के बारे में बात करें तो चेस्ट में पेन होता है, यानी कि जो हार्ट है उसमें ऐसा पेन होता है जैसे हृदय को कोई निचोड़ रहा हो। कभी-कभी ये जो दर्द होता है वो जो बायां कंधा होता है उससे लेके उंगलियों तक भी फैलता है और कभी-कभी जबड़े से लेके दांत तक भी ये दर्द जा सकता है, यानी कि एंजाइना पेक्टोरिस या जो कार्डियक पेन होता है इसमें ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। हमारा जो ख़राब कोलेस्ट्रॉल होता है यानी कि जो एलडीएल होता है इसको कम करके अच्छा कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का काम भी Terminalia Arjuna का मदर टिंचर करता है। इसके अलावा Terminalia Arjuna का मदर टिंचर हमारी जो कार्डियक मसल्स होती है यानी कि हृदय की जो मांसपेशियां होती वो अगर कमज़ोर हो तो उसको टोन अप करने का भी काम करता है, यानी कि कार्डियक मसल को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। इसके अलावा जो हार्ट के वाल्व्स होते हैं इसमें भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। जो वाल्वुलर हार्ट डिसीज़ होती है जिसमें जो हमारे हार्ट के जो वाल्व्स है वो अगर वीक हो गए तो इसको भी स्ट्रेंथ प्रदान करने का काम करता है। जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट होते हैं जिसमें हृदय की जो धमनियाँ है इसके कारण या इसमें ब्लॉकेज के कारण जो ब्लड प्रेशर वो बढ़ा हुआ रहता है, इसको कंट्रोल करने में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। इसके अलावा जो कार्डियक अस्थमा होता है, यानी कि जिसका हृदय कमज़ोर पड़ गया हो, इसको सांस लेने में जो तकलीफ होती है, इसमें भी ये बहुत ही यूज़फुल है। ऐसे सभी पेशेंट को इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा जो पेशेंट को गोनोरिया है या स्पर्मेटोरिया है या शीघ्र पतन की जिसको तकलीफ है, खास करके हार्ट डिसीज़ की वजह से हार्ट पेशेंट को ये जो तकलीफें होती है, इसको दूर करने में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। लेकिन मित्रों, अगर आपको ये सभी तकलीफ है, यानी कि आपको हार्ट डिसीज़ या और कोई भी तकलीफ है, तो आपको अपनी जो एलोपैथिक दवा है वो एमडी यानी कि जो फिजिशियन है आपका, उसकी सलाह के सिवा इसको कम या बंद नहीं करना चाहिए। इसके डोज के बारे में अगर बात करें तो इसकी 15 से 20 बूंदें दिन में 3 बार आधे कप गुनगुने पानी के साथ खाने से 15 से 20 मिनट पहले लेनी चाहिए। मित्रों, उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। Please subscribe my channel and press the bell icon. नमस्कार, जय हिंद।